Okay, good afternoon everybody. Today uh, we are going to attend a new topic, phenylketonuria. Okay, तो अभी हम फिनाइल कीटोन्यूरिया पर बात करेंगे। फिनाइल कीटोन्यूरिया एक प्रकार की डिजीज है। फिनाइल कीटोन्यूरिया एक प्रकार की डिजीज है। कहाँ गया भाई वो? कीटोन्यूरिया पर बात करेंगे। फिनाइल कीटोन्यूरिया एक प्रकार का रोग है, ठीक है, और ये मेंडलीय विकार में आता है। किस में आता है? मेंडलीय विकार में आता है। फिनाइल कीटोन्यूरिया जो रोग होता है वो कैसी स्थिति में होता है? देखो, इसको समझने के लिए आपको एक चीज याद रखनी है कि ये जो रोग है वो ऑटोसोमल अप्रभावी विशेषक है, यानी अलिंगी अप्रभावी विशेषक है। कैसा है? अलिंगी अप्रभावी विशेषक है। मतलब इस रोग या फिर फिनाइल एलेनिन फिनाइल एलेनिन को कंट्रोल करने वाला जो जीन होता है वो बारहवें गुणसूत्र पर होता है। कौन से गुणसूत्र पर? बारहवें गुणसूत्र पर होता है, ठीक है। अब बारहवां गुणसूत्र कौन सा होता है भाई, आप जानते हो? अलिंगी है। कैसा है? अलिंगी का मतलब कायिक गुणसूत्र है। कैसा है? तो बारहवें गुणसूत्र पर एक जीन होता है जो फिनाइल एलेनिन के बढ़ने को कंट्रोल करता है। अब फिनाइल एलेनिन के बनने को जो कंट्रोल करता है वो जीन एक विशेष प्रकार की एंजाइम बनाता है। फिनाइल एलेनिन जो है वो टायरोसिन में चेंज हो रही है, तो ये एक एंजाइम द्वारा चेंज होती है और ये एंजाइम ये जीन बनाता है। ये जीन जो रहता है वो बैठा रहता है कहाँ पर? बारहवें गुणसूत्र पर। इसलिए इसको हम कहेंगे अलिंगी अप्रभावी विशेषक। तो बात आपको समझ में आ गई, समझ में आ गई। यानी बारहवें गुणसूत्र पर, यानी बारहवां गुणसूत्र काई गुणसूत्र, काई गुणसूत्र पर जो जीन होता है, काई गुणसूत्र पर जो जीन होता है ये एक विशेष प्रकार की एंजाइम बनाता है। क्या बनाता है? विशेष प्रकार की एंजाइम बनाता है। और ये जो एंजाइम जो होती है वो फिनाइल एलेनिन को टायरोसिन में चेंज करती है। किसमें चेंज करती है? टायरोसिन में। फिनाइल एलेनिन को टायरोसिन में चेंज करती है और उसका नाम है फिनाइल एलेनिन hydroxylase enzyme. याद रह जाएगा। कौन सा एंजाइम है? Phenyl alanine hydroxylase enzyme. कौन सा एंजाइम है? Phenyl alanine hydroxylase enzyme. ये जो एंजाइम है वो फिनाइल एलेनिन को टायरोसिन में चेंज करता है। किस में चेंज करता है? टायरोसिन में चेंज करता है। अब ये रहे तो कोई दिक्कत नहीं, ये रहे तो कोई दिक्कत नहीं, फिनाइल एलेनिन जो है वो टायरोसिन में चेंज हो जाएगी। किस में चेंज हो जाएगी? टायरोसिन में चेंज हो जाएगी। अगर ये नहीं रहे, ये कब नहीं रहेगी? जब ये जो जीन है बाहरी गुणसूत्र पर जो जीन बैठता है इसमें कोई विकार आ जाए, इसमें कोई विकार आ जाए, इसमें यदि कोई विकार आता है तो फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम बनना बंद, और ये बनना बंद तो जो टायरोसिन है वो टायरोसिन में न चेंज होकर वो बदल जाएगी किसमें? पायरुविक अम्ल। ये बात आपको याद रखनी है, ये बात आपको याद रखनी, ठीक है। फिनाइल एलेनिन टायरोसिन में चेंज होनी चाहिए, और टायरोसिन में चेंज करता है फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम, और फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम बना ही नहीं तो जो टायरोसिन है वो नहीं बनेगी, और टायरोसिन के स्थान पे क्या बन जाएगा? पायरुविक अम्ल। और जैसे ही पायरुविक अम्ल बनेगा ये ब्रेन में जमा होने लग जाएगा, ये ब्रेन में जमा होने लग जाएगा, जिससे व्यक्ति है जो मंद बुद्धि का शिकार हो जाएगा, मंद बुद्धिता आ जाती है इसके अंदर, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई, आ गई बात समझ में। सीधी सी बात क्या है कि भाई फिनाइल जो है वो टायरोसिन में चेंज होनी चाहिए, इसको चेंज करने वाला जो जीन होता है वो एक एंजाइम बनाता है, फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम, और ये एंजाइम होगी तो टायरोसिन में चेंज हो जाएगा। अगर ये नहीं होगी तो टायरोसिन में चेंज न होकर किस में चेंज हो जाएगा? पायरुविक अम्ल में चेंज हो जाएगा। और पायरुविक अम्ल में चेंज हो जाएगा तो पायरुविक अम्ल जो है ब्रेन में जमा होने लग जाएगी। किस में जमा होने लग जाएगी? ब्रेन में, ठीक है, क्लियर। और ब्रेन में जमा हो जाएगी तो मंद बुद्धिता आ जाएगी। क्या आ जाएगी? ठीक है।
अगली डिजीज की हम बात करेंगे थैलेसीमिया। किसकी बात करें? थैलेसीमिया। थैलेसीमिया एक ऐसा रोग है जो रक्त संबंधी विकार है, ब्लड डिसऑर्डर है। ये ये खून के अंदर होता है और ये आनुवंशिक भी है। थैलेसीमिया आनुवंशिक भी है, ट्रांसफर भी होता है, ठीक है, पिछले वाला भी होता है, ये भी होता है, ठीक है। और थैलेसीमिया जो है वो एक आनुवंशिक रोग है। तो ये ब्लड डिसऑर्डर के कारण होता है, इसमें ब्लड का डिसऑर्डर हो जाता है। ये भी एक अलिंगी अप्रभावी विशेषक है, यानी इनको कंट्रोल करने वाले जो जीन होते हैं वो काई गुणसूत्रों पर होते हैं। कहाँ पर होते हैं? और काई गुणसूत्रों पर होते हैं। और इनको कंट्रोल है ना अपना हीमोग्लोबिन, वो ग्लोबिन प्रोटीन का बना होता है। किसका बना होता है? ग्लोबिन प्रोटीन का। उसमें कई एमिनो एसिड होते हैं तब जाके ग्लोबिन प्रोटीन बनता है। और इसकी दो जोड़ी होती है। कितनी जोड़ी? दो बीटा की और दो अल्फा की, इस प्रकार से चार हो गए टोटल, दो जोड़ी होती है, ठीक है। आई बात समझ में? अच्छा, यहां पर अगर हम इसका वर्गीकरण करेंगे तो जो थैलेसीमिया है वो दो प्रकार का होता है, अल्फा थैलेसीमिया और बीटा थैलेसीमिया। यदि बीटा श्रृंखला के प्रोडक्शन में कमी आती है तो बीटा थैलेसीमिया, और अल्फा श्रृंखला के प्रोडक्शन में, उत्पादन में कमी आती है तो अल्फा थैलेसीमिया हो जाएगा। बीटा थैलेसीमिया कब होगा? जब बीटा श्रृंखला के प्रोडक्शन में कमी आती है तो बीटा थैलेसीमिया, और अल्फा श्रृंखला के प्रोडक्शन में कमी आती है तो अल्फा थैलेसीमिया हो जाएगा, ठीक है, क्लियर। अब आपको यहां पर यह बात समझनी है कि मान लो जैसे बीटा थैलेसीमिया है तो बीटा थैलेसीमिया का निर्धारण जीन की एक कॉपी कर रही है, यानी जीन है उसकी एक कॉपी कर रही है बीटा थैलेसीमिया का निर्धारण, तो उसको हम बोल लेंगे बीटा थैलेसीमिया माइनर। और जीन की दो कॉपी कर रही है, यानी उसके दो अलील बन गए, मान लो ए है, A small a, A small b, दो हो गए मान लो। अगर जीन की एक कॉपी करती है इसका निर्धारण तो बीटा थैलेसीमिया माइनर, और जीन की दो कॉपी करती है तो beta thalassemia major. Thalassemia, beta thalassemia को दो कैटेगरी में बांटा गया है। यदि जीन की एक कॉपी में यदि म्यूटेशन हो जाए, उत्परिवर्तन हो जाए, जीन की एक कॉपी में यदि उत्परिवर्तन हो जाए तो बीटा थैलेसीमिया माइनर कहलाएगा, और जीन की दो कॉपियों में म्यूटेशन हो जाए तो बीटा थैलेसीमिया मेजर कहलाएगा, ठीक है। इसके अलावा अगर हम और बात करें, जो अल्फा थैलेसीमिया है अल्फा थैलेसीमिया, इसको कंट्रोल करने वाला जो जीन होता है वो सोलहवें गुणसूत्र पर होता है। कहां पर होता है? सोलहवें गुणसूत्र पर। और दो संलग्न जीन होते हैं। कितने? दो संलग्न जीन होते हैं, ठीक है। दो संलग्न यानी दो ये और उसके साथ दो ये, टोटल कितने हो गए? चार। तो चार में से दो संलग्न जीन कौन से? दो तो एच बी ए फर्स्ट और दो होते हैं एच बी ए सेकंड ये। और इन चार में से किसी भी एक में यदि कोई दिक्कत आ जाती है तो अल्फा थैलेसीमिया हो जाएगा। समझ में आ गई बात? इन चार में से किसी भी एक में यदि कोई म्यूटेशन हो जाता है तो अल्फा थैलेसीमिया हो जाएगा। और ये बात इसकी है। बीटा थैलेसीमिया का जो जीन होता है वो ग्यारह गुणसूत्र पर होता है। जीन की एक कॉपी में म्यूटेशन होता है तो बीटा थैलेसीमिया माइनर होता है, और जीन की दो कॉपियों में यदि म्यूटेशन होता है तो बीटा थैलेसीमिया मेजर होता है। ठीक है, आई बात समझ में समझ में आ गई बात? ठीक है। अब आपको ये ध्यान रखना है कि थैलेसीमिया जब हो जाता है तो कौन कौन से रोग हो जाते हैं व्यक्ति को, मतलब क्या होता है। थैलेसीमिया एक रक्त विकार संबंधी रोग है। इसके अंदर एनीमिया के लक्षण आते हैं, जैसे खून की कमी होना, तो शरीर पीला पड़ जाता है, तिल्ली का आकार बढ़ जाता है, पेट फूला रहता है ऐसे बच्चों का, और थकान रहती है, कमजोरी आ जाती है ऐसे बच्चों के। ठीक है, तो ये आपको इनके एनीमिया के लक्षण कौन से होते हैं, खून की कमी के जो लक्षण होते हैं वो, तो शरीर का पीला पड़ना, थकान रहेगी, क्यों रहेगी? अगर ब्लड ही कम है तो ऑक्सीजन की क्षमता भी कम हो गई, तो ऐसी कंडीशन में उसको थकान ज्यादा रहेगी, थकान ज्यादा रहेगी तो उसको कमजोरी भी रहेगी, उसका पेट फूला रहेगा सामान्य रूप से, उसकी तिल्ली का आकार बढ़ सकता है, तिल्ली का आकार बढ़ सकता है। ठीक है, तिल्ली को वो बोलोगे आप क्या बोलते हैं इंग्लिश में, नहीं एक मिनट रुक जाओ, तिल्ली को वो बोलते हैं, नहीं इसमें नहीं है, मैं याद करता हूँ, रुक जाओ। गुणसूत्रीय विकार किसकी बात करेंगे? गुणसूत्रीय विकार में आपके दे रखा है एक तो डाउन सिंड्रोम, एक दे रखा है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, एक दे रखा है Turner syndrome, ये तीन दे रखे। तो कॉमन से इनको समझ लो और फिर अपनी बात कंप्लीट करते हैं। तो कॉमन सी बात है इनके अंदर। देखो डाउन सिंड्रोम में क्या होता है, डाउन सिंड्रोम के अंदर इक्कीसवें गुणसूत्र की पुनरावृत्ति हो जाती है। कौन से गुणसूत्र की पुनरावृत्ति हो जाती है? इक्कीसवें गुणसूत्र की पुनरावृत्ति हो जाती है। ठीक है, इक्कीसवां गुणसूत्र एक बार और आ जाता है। तो टोटल गुणसूत्र कितने होते हैं? छियालीस। अब इसमें इक्कीसवां गुणसूत्र दो बार आ गया तो कितने हो गए? सैतालीस। तो ऐसी कंडीशन में व्यक्ति के अंदर सैतालीस गुणसूत्र आ जाते हैं। समझ में आ गई? समझ में आ गई बात? यानी इक्कीसवें गुणसूत्र की पुनरावृत्ति होती है और इक्कीसवें गुणसूत्र की पुनरावृत्ति होती है तो इक्कीसवां गुणसूत्र दो बार आ जाता है, इसके कारण व्यक्ति में सैंतालीस गुणसूत्र हो जाते हैं। इसकी खोज लैंगडन डाउन नामक व्यक्ति ने की थी। ऐसे जो बच्चे होते हैं, ऐसे रोगी होते हैं, उनका मुंह खुला रहता है, आंखें नेत्र कोटर से बाहर लटकी रहती है, माथा चौड़ा रहता है, वो लार टपकाते रहते हैं, जीभ मोटी रहती है उनकी, मानसिक रूप से मंद रहते हैं, अंगुलियां उनकी थोड़ी लंबी लंबी रहती है। ठीक है, ऐसी कंडीशन में इसको डाउन सिंड्रोम हो जाता है। कौन सा सिंड्रोम? डाउन सिंड्रोम। ठीक है, और थोड़े मंद बुद्धि होते हैं, दिमाग से कम होते हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम किसकी? तो इसमें क्या होता है, ये पुरुषों में होता है। सामने देखिए, अब बाईस गुणसूत्र प्लस एक्स वाई यही होता है ना, यानी बाईस जोड़ी तो वो हो गए, ये तेईसवीं जोड़ी हो गई, बाईस गुणसूत्र प्लस एक्स वाई। तो इसमें क्या होता है, एक एक्स गुणसूत्र की बढ़ोतरी हो जाती है। इक्कीस की। ऐसी कंडीशन में टोटल गुणसूत्र हो जाते हैं, लेकिन ध्यान रखना ये कायिक गुणसूत्रों में बदलाव हुआ और ये लिंग गुणसूत्रों में बदलाव हुआ। तो यहाँ पर एक एक्स गुणसूत्र की बढ़ोतरी हो जाती है और छियालीस के स्थान पर सैंतालीस गुणसूत्र आ जाते हैं। और ऐसे पुरुषों के अंदर महिलाओं जैसे लक्षण आ जाते हैं।
पुरुषों में महिलाओं जैसे लक्षण आ जाते हैं, वो नपुंसक हो जाते हैं। पहली बात तो उनके स्तनों का आकार महिलाओं जैसा हो जाता है, पुरुषों के स्तनों का आकार महिलाओं जैसा हो जाता है, गायनेकोमेस्टिया कहा जाता है ऐसे पुरुषों को, ठीक है। और वो नपुंसक रहते हैं, तो मतलब उनकी जनरेशन नहीं होती है, अगर होती है तो प्रॉपर वेल तरीके से नहीं होती, ठीक है। तो ये ध्यान रखना। एक है टर्नर सिंड्रोम, इसमें क्या होता है, ये महिलाओं में होता है। इसमें क्या होता है कि टोटल गुणसूत्र छियालीस, छियालीस में बाईस और एक्स एक्स, इनमें एक एक्स गुणसूत्र कम हो जाता है, तो टोटल गुणसूत्र कितने होते हैं? ऐसी कंडीशन में ये जो महिलाएं होती है वो बंदे हो जाती हैं, बांझ हो जाती हैं, इनके अंडाशय अल्प विकसित हो जाते हैं, इनमें जनन करने की क्षमताएं कमजोर हो जाती है, ठीक है। तो ऐसी दिक्कत इनमें आ सकती है। क्लियर। तो अभी के लिए आपका ये Klinefelter syndrome, Down syndrome, Turner syndrome आपका हो गया और गुणसूत्रीय विकार ये हो गया। अब आगे का टॉपिक हम देखते हैं।